Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, मेरे YouTube channel kitchen with Alka में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी वीडियो मिले सबसे पहले।
कुंदरू की भरवा सब्जी बनाने के लिए हमने ले लिया है प्याज, लहसुन, अदरक और मिर्ची। इसको हम वेजिटेबल चॉपर में चॉप कर लेंगे। इसमें ये फटाक से हो जाता है। अगर आप चाहें तो मिक्सी में भी पीस सकते हैं, लेकिन मिक्सी में पीसने पर काफ़ी पानी निकलता है तो उसे हमें सुखाना पड़ता है। तो इस तरीके से अपने काम को आसान कर सकते हैं और फटाक से ये सब्ज़ी बना सकते हैं। इसमें डालने के लिए मैंने ले लिया है कलौंजी मसाला। कलौंजी मसाला का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप चाहें तो देख सकते हैं। नमक डाल देते हैं स्वादानुसार, हल्दी पाउडर डाल देते हैं, थोड़ी सी लाल मिर्च डाल देंगे और अमचूर पाउडर डाल देते हैं। अभी इन सारी चीज़ों को हम आपस में मिलाएंगे, सारे मसाले अच्छे से मिल जाएं। कुंदरू में भरने के लिए स्टफिंग तैयार हो गई है। कुंदरू को धुल करके ले लिया है और टमाटर को पीस करके ले लिया है। कुंदरू को हम बीच से फाड़ेंगे, ऊपर नीचे का भाग अलग कर देंगे और इसको बीच से फाड़ेंगे। संभाल कर फाड़ना है, नहीं तो ये तुरंत अलग हो जाता है। इस तरीके से हम सारे कुंदरू को फाड़ लेंगे और इसमें हम स्टफिंग डालेंगे। इसको हाथ से फैलाएंगे और मसालों को हाथ से दबाते हुए हम भरेंगे। एक एक करके हम ऐसे ही सारे कुंदरू भर करके तैयार कर लेंगे। सारे कुंदरू भर के हमने तैयार कर लिए हैं। एक कढ़ाई में हमने तेल गरम कर लिया है और इसमें हम कुंदरू को डाल देंगे। आँच को हमें धीमा ही रखना है ताकि ये जले नहीं। कुंदरू धीमी आंच पर ही पकाएं ताकि ये अंदर तक अच्छे से पक जाए। और इसे हम ढककर पाँच मिनट के लिए पकाते हैं। और ये देखिए सॉफ्ट हो गया है थोड़ा थोड़ा सा। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर की प्यूरी जो हमने पीस करके तैयार की है। टमाटर की प्यूरी हमें इसे थोड़ा सा पक जाने के बाद ही डालना है ताकि ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाए, नहीं तो ये पकने में बहुत टाइम लेगी। टमाटर की प्यूरी डालकर हम इसमें डालेंगे जो स्टफिंग थोड़ी सी बच गई थी, इसे हम डाल देंगे तो इसमें मसाले और अच्छे से मिल जाएंगे और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब इन सारी चीज़ों को हम मिला देते हैं और इसको ढककर पकने देते हैं। बीच-बीच में हम इसे चला करके चेक कर लेंगे और जब कुंदरू सॉफ्ट हो जाए तब हम गैस को बंद करेंगे। एक बार खोल के चेक कर लेते हैं। अभी कुंदरू थोड़ा सा ही सॉफ्ट हुआ है, इसे हम थोड़ी देर और ढककर पकाते हैं। अभी ये सब्जी पक गई है और गैस को हम कर देते हैं बंद। कुंदरू की ये भरवा सब्जी तैयार है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्जी ये लगती है और इसमें थोड़ी थोड़ी सी ग्रेवी जो रहती है ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर देते हैं। इसे आप चाहे रोटी के साथ खाएं या चावल के साथ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इस तरीके से आप कुंदरू की भरवा सब्जी बनाएं ग्रेवी के साथ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और बारिश के मौसम में मिलने वाली कुंदरू की ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, तो आप इस तरीके से इसे बनाएं और इसका भरपूर फ़ायदा उठाएं। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you for watching my video.